और ये रहा आपका परफेक्ट डिज़ाइन और ये रही आपकी एपीआई, ठीक है।
Hello everyone, this is your host asif taj और इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरह से अपनी इस news app में जो हम फर्स्ट चीज़ करेंगे वो ये कि हम चैनल्स की जो न्यूज़ हैं वो यहाँ पर हेडलाइंस हैं वो यहाँ पर शो करवाएंगे। अभी आप देख सकते हैं कि ये बीबीसी न्यूज़ की आपके पास हेडलाइंस शो हो रही हैं, ठीक है। देन अगर यहाँ से हम चा-, अ, न्यूज़ चैनल चेंज करें, अल जजीरा के ऊपर क्लिक करें, ठीक है, तो ये फ़िल्टर्स ऐड मैंने कर रखे हैं और यहाँ पर अकॉर्डिंगली वो फ़िल्टर हम फेच कर लेते हैं। बट ये सब किस तरह से होगा इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो, uh, अगेन, uh, लास्ट टाइम अगर आपको याद हो तो हमने स्प्लैश स्क्रीन बनाई थी एंड उससे पहले वीडियो मैंने आपको न्यूज़ APIs के बारे में डिटेल बताया था, ठीक है। अब उसी में से एक न्यूज़ एपीआई जो हमने डिस्कशन की थी वो ये थी, ठीक है, टॉप हेडलाइंस, एंड इसका लिंक आपको आई थिंक पार्ट टू में मैंने प्रोवाइड कर दिया था। जिन्होंने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी जहाँ पर मैंने बताया था कि आपने किस तरह से न्यूज़ APIs को यहाँ से लिंक्स कॉपी करने हैं, मैंने प्रोवाइड भी कर दिए थे। तो मेक श्योर के पहले आप वो वाली वीडियो देख लें, अगर नहीं देखी तो ये लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। बट ये जो टोकन है ये आपने अपना यूज़ करना है, ठीक है, ये एक्सपायर हो जाएगा। अब यहाँ पर आपने अपना टोकन ऐड करना है, ठीक है। एंड यहाँ पर ये अब देखें, ये आपके पास न्यूज़ एपीआई है, okay, news A P I dot O R G version two top headlines, ठीक है। सो जो हेडलाइंस हैं एंड देन यहाँ पर इसको हम सोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं इज इक्वल टू, ठीक है, ये क्यूरी पैरामीटर्स होते हैं। यहाँ पर क्यूरी पैरामीटर्स आपको यहाँ पे नज़र भी आ रहे होंगे, ये देख रहे हैं सोर्स, सोर्स में क्या लिखा हुआ है, बीबीसी न्यूज़ के, मुझे बीबीसी न्यूज़ की APIs को फेच करके दो। By the way this, this, um, software जो है, ये जो सॉफ्टवेयर है ये पोस्टमैन है और हम पोस्टमैन को APIs के लिए यूज़ करते हैं और ये वो सारे प्रोजेक्ट्स हैं जिसके ऊपर मैं काम कर चुका हूँ, ठीक है, और ये सारी APIs के थ्रू किए हैं, तो यहाँ पर आपको मेरे प्रोजेक्ट्स भी नज़र आ रहे होंगे। एंड देन यहाँ पर सोर्स के बाद आपने एंड यूज़ कर, एंड जब आप यूज़ करते हैं ना तो आप एक नया पैरामीटर ऐड करते हैं, ठीक है। सो क्यूरी पैरामीटर, सो यहाँ पर आपने एपीआई की और एपीआई की में आपने इसको प्रोवाइड कर दी ये वाली की, ठीक है। अगर आप इसको ये एपीआई की गलत प्रोवाइड करेंगे और हिट करेंगे, ठीक है, तो अगेन देखें आपके पास अकॉर्डिंगली एरर आ चुका है, ठीक है। सो मेक श्योर करना है कि आप करेक्ट की, ओके, सो मुझसे न्यूज़ हेड, ओके, सो या दिस वन, ओके ओके ओके, सो मैंने मिस्टेक कर दी, ठीक है, बीबीसी न्यूज़। सो ये हमारे पास एपीआई है, ठीक है। एंड देन जब मैं इस एपीआई को हिट करता हूँ तो इसके अगेंस्ट हमारे पास एक रिस्पॉन्स आता है। अब जिन्होंने मेरी एपीआई वाली सीरीज़ देखी है उनको पता है कि जब भी आपकी एपीआई के रिस्पॉन्स जो है वो ऑब्जेक्ट से स्टार्ट होता है, ऑब्जेक्ट से, ठीक है, तो आप इसका डायरेक्ट मॉडल बना सकते हैं। उसमें भी कुछ सर्टन रूल्स हैं, वो मैंने आपको बताए थे कि जिस तरह आपके पास, आ, की वैल्यू पेयर्स, ये की है, ठीक है, और ये वैल्यू है, तो ये जो की है ये डिफ़ॉल्ट कीवर्ड्स में ना यूज़ होती हो, ठीक है। जिस तरह यहाँ पर आप फॉर, अगर की का नाम फॉर होगा तो ऑफकोर्स उसका मॉडल नहीं बनेगा, ठीक है। देन आप, अ, थ्रू वेबसाइट्स उसका मॉडल नहीं बनेगा, आपको खुद बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे पास ये ऑब्जेक्ट है, इसका सिंपल सा सोल्यूशन क्या है। अब आप इसका अच्छा रिजल्ट भी यहाँ पर है ना, ये एपीआई हमने हिट की, ठीक है, तो इसका आप जो रिजल्ट आया है ना, ठीक है, रिस्पॉन्स आया, उसको भी ज़रा अंडरस्टैंड कर लें। और रिजल्ट में क्या है, स्टेटस, ओके, टोटल रिजल्ट्स यहाँ पर आपके पास टेन आए हैं, ठीक है, एंड देन आपके पास आर्टिकल्स हैं, ठीक है, इस, इस, आ, इस चैनल के आर्टिकल्स हैं, ठीक है। अब इस आर्टिकल में ये आर्टिकल इटसेल्फ एक एरे है, ठीक है, एरे आपको पता है लिस्ट होती है, ठीक है, एंड देन आपके पास लिस्ट में एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। एरे में आपके पास क्या होते हैं, इंडेक्सेस होते हैं, ठीक है। सो ये अब आपके पास फर्स्ट इंडेक्स है और इस फर्स्ट, फर्स्ट इंडेक्स पे आपके पास एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और उस अगेन सिमिलरली फिर ऑब्जेक्ट्स आपके पास और भी बहुत सारे, आपके पास दस ऑब्जेक्ट्स होंगे क्योंकि यहाँ पर ये दस रिजल्ट हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप इस फर्स्ट ऑब्जेक्ट को एक्सपेंड करें तो यहाँ पर देखें आपके पास है सोर्स, ठीक है, मींस कि ये कौन से चैनल की न्यूज़ है, तो आपके पास यहाँ पर आईडी आ रही है, ठीक है, और उस, उसका नेम आ रहा है, न्यूज़ चैनल का नेम आ रहा है और आपके पास उसकी आईडी आ रही है। और यही आईडी अगर आप देखें बीबीसी न्यूज़, तो यहाँ पे मैंने बीबीसी न्यूज़ इसकी आईडी यहाँ पास की है, तो मेरे पास सिर्फ बीबीसी न्यूज़ के ही आर्टिकल्स यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है। देन ऑथर, टाइटल, डिस्क्रिप्शन और आपके पास इमेज, पब्लिश और कंटेंट वगैरह आ रहा है, ठीक है। और यही प्रोसेस रिपीट हो रहा है नीचे की तरफ। अब, अब आ जाते हैं हम अपनी प्रैक्टिकल चीज़ों की तरफ, जो अब हमने इस एपीआई को इंटीग्रेट किस तरह से करना है। पहले मैंने सोचा था कि मैं आपको ब्लॉग से करवाऊंगा, बट अब मैंने उस प्लान को कैंसिल कर दिया। द रीज़न इज़ कि मेरी ऑडियंस अभी तक ब्लॉग पे शिफ्ट नहीं हुई, मेरी ऑडियंस प्रोवाइडर की है, मेरी ऑडियंस गेटएक्स की है। सो आई डोंट वांट कि मैं डायरेक्ट ब्लॉग पे शिफ्ट हो जाऊँ और आप लोगों को ब्लॉग आती ना हो, तो ऑफकोर्स ये news app बनाना आपके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा। या हो सकता है कि आप इस कोड को कॉपी तो कर लें बट आप इसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे कि मैंने किया क्या, and then you guys will feel कि मैंने अच्छी तरह से समझाया नहीं है। तो ऑफकोर्स वो मैं आपको फिर ब्लॉग वाले कोर्स के अंदर सब कुछ सिखाऊंगा। अब आपने सिंपल सा काम है, इसको जस्ट यहाँ से कॉपी करना है, ठीक है, कॉपी करना है। अब आप देखें, अ, अगर आप यहाँ पर आ जाएं अपने सिमुलेटर में, तो अब आप यहाँ से कंटेंट मैच भी कर सकते हैं। आपके पास फर्स्ट न्यूज़ और फन हैंड्स, खैर ये चेंज भी हो सकती है, ठीक है। अच्छा ये अल जजीरा की है। सो यहाँ पर अगर मैं क्लिक करता हूँ, ये ऐप मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखें ओपन, um, और वट एवर, ठीक है, जो भी इंग्लिश लिखी हुई है, तो यहाँ आपके पास मैच कर रही है, ठीक है। अब मैंने इसको कॉपी किया, इस पूरे, अ, इसको कॉपी किया, ठीक है, एंड मैं गूगल पे चला गया, ओके। और यहाँ पर मैंने लिखा है जेसन टू डार्ट, ठीक है, just simply JSON to Dart. And जब मैंने इसको क्लिक किया तो मेरे पास ये पहली वेबसाइट आई है Javier, C Baker dot GitHub dot I O, ठीक है। आपने इसके ऊपर आ जाना है एंड देन आपने सारा रिस्पॉन्स यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। अब अगेन इसमें एक चीज़ नोटिस आपने की होगी कि ये ऑब्जेक्ट है, that's why I am, that's why मैं सारा का सारा रिस्पॉन्स इसमें पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और इसको मैं नेम क्या दूंगा, इस, आ, ये हमारे पास एक मॉडल होगा, ठीक है। अब मैं हमारे पास ये जो डेटा आया ना, इसका मैं मॉडल बना रहा हूँ, ठीक है। ये जो है ना इसका मॉडल बना रहा हूँ। इस मॉडल के थ्रू हम फिर डेटा को पार्स करेंगे। वो किस तरह से करेंगे, ऑफकोर्स मैं आपको सब कुछ आगे जाके स्टेप बाय स्टेप सिखाता जाऊँगा। बट यहाँ पर अब आपने क्या करना है, आपने आ जाना है यहाँ पर, ओके। और यहाँ पर आपने इस चैनल, आप इसका नाम दे दें, सो लेट्स से न्यूज़, ठीक है, चैनल्स headlines model, ठीक है। प्रॉपर नेम दिया करें ताकि आपको, आम, आपको ना हेडलाइंस, ओके सो यहाँ पर मैंने कुछ मिस्टेक की है, head L L I N headlines model, ठीक है। तो यहाँ पर देखें स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है, आपको बता भी रहा था। कॉपी कर लें इसको यहाँ से, ठीक है। अब हम अपने कोड में जाते हैं जो हमने प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था, और यहाँ पर लाइब्रेरी फोल्डर में यहाँ पर एक मैं और डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ मॉडल्स की, ठीक है। और यहाँ पर अब मेरा जो फर्स्ट मॉडल है वो क्या होगा, जो मेरा ये नेम होगा ना न्यूज़ चैनल हेडलाइंस मॉडल, तो मैं इसको भी सेम नेम दूंगा, ठीक है, news channel and headlines okay model, simple, okay. And यहाँ पर इसको मैंने पेस्ट कर दिया। अगर आप इस मॉडल को अंडरस्टैंड करें, इसका स्ट्रक्चर अंडरस्टैंड करें, तो फर्स्ट आपके पास स्ट्रिंग है स्टेटस, देन आपके पास इंटीजर है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर देखें तो अब आपके पास ये देखें फर्स्ट स्टेटस स्ट्रिंग है, देन ये आपके पास इंटीजर है, देन आपके पास आर्टिकल है, और आर्टिकल इटसेल्फ फिर एक एरे है, ठीक है। तो यहाँ पर देखें आपके पास लिस्ट ऑफ आर्टिकल्स है, तो लिस्ट मीन्स एरे है, ठीक है, आपके पास लिस्ट है। और यहाँ से फिर सारा, अब मज़े की बात बताऊँ, अगर ये मैं की वैल्यू पेयर चेंज करता हूँ, स्टेटस है ना, ठीक है, इसका ये जो नेम है ये ये मैं चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, इसको मैं चेंज कर सकता हूँ, बट ये जो की है ना, अगर मैं इसको चेंज करूँगा तो इसकी वैल्यू फिर नल आएगी। क्यों? क्योंकि ये की वैल्यू पेयर्स का आपस में मैच होना ज़रूरी होता है। ये की, ये की है, ठीक है, और ये वैल्यू है, तो ये की मस्ट इसी तरह से ही होगी। अगर आप इसको लेट से कुछ भी नेम चेंज कर देंगे ना, इस तरह से कर देंगे, ओके सो लेट से अगर आप इसको चेंज कर देंगे ना तो फिर आपके पास ये नहीं होगी, ठीक है। ओके नाउ अब हम क्या करते हैं, अब हम यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। ओके मैं इसकी बात कर रहा था, इसको मैं अगर इस तरह से कर दूंगा तो ये काम नहीं करेगा। अगर मैं इसको भी चेंज कर दूंगा तो ये फिर आपके पास नल वैल्यूज़ आएंगी। अगर मैं इसको इस तरह से कर दूंगा तो नल हो जाएंगी। हाँ ये हो सकता है जो आर्टिकल्स है ना, मैं इसका नेम करके इसका इसका नेम मैं चेंज करके यहाँ से रिफैक्टर्स करके आर्टिकल लिस्ट कर सकता हूँ, दैट्स एब्सोल्युटली फाइन, ठीक है। तो फिलहाल हम इसको छोड़ देते हैं इसी तरह, आप अगर फ्यूचर में करना चाहें तो आप कर सकते हैं। ओके नाउ अब आपके पास मॉडल बन गया, ठीक है, मॉडल्स हमारे पास बन गया। अब हम आ जाते हैं एक और फेस के ऊपर और हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं रिपॉजिटरी, ठीक है, repository R E P O S I T और रिपॉजिटरी, ओके। एंड इस रिपॉजिटरी में मैं यहाँ पर ना इसको मैं कह देता हूँ news repository, okay, so news repository R E P O S I T और रिपॉजिटरी, ओके। एंड देन मैं यहाँ पर एक क्लास क्रिएट करूँगा, क्लास, ओके, और इसको मैं कह दूंगा न्यूज़ रिपॉजिटरी, इसको मैं नेम दे दूंगा news, okay, R E P O S I T O R repository, okay cool. अब ये क्लास बन गई है। अब इस न्यूज़ रिपॉजिटरी को ये हमारे लिए, ये जो क्लास है ना, ये हमारे लिए क्या करेगी, ये हमारे लिए APIs का डेटा फेच करके लेके आएगी, ठीक है। अब देखें जिस तरह से अगर मैं पोस्टमैन पे जाऊं तो यहाँ से जब मैं इस API को हिट करता हूं तो आपने देखें हाफ अ सेकंड वेट किया है, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने रिक्वेस्ट सर्वर पे भेजी है और उसके अगेंस्ट आपको एक रिस्पॉन्स आया है। अब वो रिस्पॉन्स जब आया है, ठीक है, तो उसको किस तरह से, उसको Flutter में किस तरह से इंटीग्रेट करते हैं, तो अब मैं आपको वो सिखाता हूँ। उसके लिए हमने एक क्लास क्रिएट की है, ठीक है। सो इसको हमने कह, इसको हम कह देते हैं, सो लेट्स से ये एक फ्यूचर फंक्शन होगा। फ्यूचर फंक्शन क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पर आपने कितने सेकंड वेट किए, six hundred, six six one milli second, ठीक है। अब मैं दोबारा हिट करूँगा तो यहाँ पे देखिए फोर जीरो एट आया। So you are not sure कि ये कितना टाइम लेगा, फ्यूचर की बात हो रही है, ठीक है, एक मिनट भी हो सकता है अगर आपका इंटरनेट स्लो है। तो इन दैट केस हम फ्यूचर बिल्डर यूज़ करते हैं, इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि फ्यूचर हमारे लिए वैल्यूज़ को वेट करवाता है कि जब तक ये फ्यूचर कंप्लीट नहीं हो रहा आप वेट करो, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अगेन यहाँ पर आ जाएंगे फ्यूचर, ठीक है, और यहाँ पर मज़े की चीज़ अब आपने सीखनी है, ठीक है। और इस फ्यूचर का जो रिस्पॉन्स आ रहा है वो क्या आ रहा है, वो आपके पास ये आ रहा है, ठीक है। और इसका अब हमने क्या बनाया, मॉडल बनाया, तो जो रिस्पॉन्स आएगा वो हम अब इस मॉडल को रिटर्न करवाएंगे, ठीक है। सो अभी मैं इसको कर देता हूँ void for the time being, ठीक है, फ्यूचर वॉइड। और यहाँ से मैं अपने इस नेम दे देता हूँ fetch news channel headlines API, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको आ, कर देता हूँ जस्ट। अब देखें ये फ्यूचर फंक्शन है तो यहाँ पर आपके पास एरर आ रहा है, ठीक है। रीज़न ऐसा आपका जो फ्यूचर फंक्शन होता है वो एसिंक्रोनस होता है, तो आपने यहाँ पर एसिंक कीवर्ड यूज़ करना है, ठीक है। देन आपका ये एरर रिमूव हो जाएगा। देन अब आपके पास है, अब आपके पास यूआरएल है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर यूज़ कर लूँगा string URL is equal to, ठीक है, कौन सा, ये वाला यूआरएल, ठीक है। अब मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। अब ये जो टोकन है ना गाइस, ये वाला जो टोकन है, इसको मेक श्योर करें कि आप इसको आप सेव करें किसी सिक्योर स्टोरेज में, ठीक है, शेयर प्रेफरेंस में, क्योंकि ये लीक हो गया तो इसको कोई भी मिस यूज़ करता है। लेकिन मैं इस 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 ट्यूटोरियल में आपको नहीं सिखाऊंगा कि सिक्योर स्टोरेज में आपने किस तरह से सेव करना है, बट आपने इसको मेक श्योर करना है। मैंने आपको हिंट दे दिया कि आपने इसको इस तरह से ओपन नहीं रखना, ठीक है। देन आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर simply final okay response and then आपने यहाँ पर इंपोर्ट करना है H T T P package, import H T T P as H T T P, ठीक है। अब ये एच टी टी पी पैकेज हमने ऑलरेडी फर्स्ट वीडियो में अगर आपको याद हो पैकेज इसमें तो यहाँ पर हमने कर दिया था, ठीक है। अब ये एच टी टी पी पैकेज क्या करता है आपके लिए, एच टी टी पी पैकेज आपके लिए ए पी आई जब आप हिट करते हैं, ठीक है, तो आपके लिए जो भी नेटवर्क से प्रोटोकॉल होते हैं ना, जो डेटा आपके लिए लेकर आते हैं पैकेट्स की फॉर्म में होता है, कि जिन्होंने नेटवर्किंग पढ़ी हुई उनको आइडिया होगा, ठीक है। सो वो आपके लिए सारा डेटा यहाँ पर हैंड, आपके लिए सारा बैक एंड का जो प्रोसेस है वो आपके लिए हैंडल करता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम यूज़ करेंगे एच टी टी पी, ठीक है, ये वाला पैकेज डॉट गेट, ठीक है। अब गेट क्यों, यहाँ पर डिफरेंट पोस्ट क्यों नहीं, ठीक है, एपीआई की डिफरेंट टाइप्स होती हैं, गेट, पोस्ट, डिलीट, पुट। तो गेट क्यों, क्योंकि हमें पता है कि इस एपीआई की जो टाइप है वो गेट है, ठीक है। अब गेट कर दिया, अब देखें ये आपसे यूआरएल मांग रहा है, ठीक है, लेकिन गेट में यूआरएल अगर आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन देखें तो यहाँ पर आपके ये यू आर आई मांग रहा है, ठीक है, यू आर आई, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अपने यू आर एल को यू आर आई में कन्वर्ट कर देंगे। So U R I dot parse और इसको हम पास करेंगे अपना यू आर एल और सिंपल बात ख़त्म, ठीक है। एंड देन आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर सेमी कॉलन यूज़ कर लेना है। अब ये बड़ा सिंपल सा काम था, आपने ए पी आई की आप अब आप इस फंक्शन को कॉल करेंगे तो यहाँ पर ये फंक्शन आएगा और इस लाइन को एग्जीक्यूट करेगा, यहाँ से इसको ये यू आर एल मिलेगा, ठीक है, इसके लिए, ठीक है। अब एक मसला है, मसला ये है कि जब ये यू आर एल यहाँ पर ए पी आई हिट होगी, ठीक है, तो ये ए पी आई जब हिट होगी तो अब हमें नहीं पता कि वो कितना टाइम लेगी ये रिक्वेस्ट कंप्लीट होने में। तो हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पर फ्यूचर फंक्शन क्यों यूज़ किया है, ठीक है, इसीलिए किया है कि हम यहाँ पर वेट करवाएंगे कि हमें नहीं पता कितने सेकंड्स वेट करने हैं, कितने मिली सेकंड्स वेट करने हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर वेट करेंगे। सो ये एपीआई हमने हिट कर दी, यहाँ पर हम वेट कर रहे हैं रिस्पॉन्स का, और जब हमारे पास रिस्पॉन्स आ जाएगा तो हम क्या करेंगे, if response dot status code is equal to two hundred, ठीक है। अब हमारे पास जब रिस्पॉन्स सक्सेसफुल होता है तो उसका स्टेटस कोड 200 होता है, ठीक है। तो हमने कहा कि अगर स्टेटस कोड इसका 200 है, ठीक है, बिल्कुल, अम, 200 है, देन आप क्या करना है, आपने यहाँ पर इसको रिटर्न करवाना है, ठीक है। अब क्या रिटर्न करवाना है, एल्स में हमने यहाँ पर थ्रो करवा देनी है, थ्रो एक्सेप्शंस, कुछ भी एक्सेप्शन हो सकती है, ठीक है। सो हम इसको कह देते हैं error for the time being, ठीक है, एरर, दैट्स इट। अब प्रॉब्लम यह है कि ये एपीआई हमने हिट कर दी, ये फंक्शन हिट कर दिया, इसका रिस्पॉन्स भी आ गया। इसके रिस्पॉन्स में आपके पास एक बॉडी आती है, ठीक है। और ये देखें यहाँ पर आप पोस्टमैन में आए, ठीक है, तो ये इसके रिस्पॉन्स में एक आपके पास ये देखें ये बॉडी है। अब ये बॉडी के अंदर आपका डेटा आया। अब इस डेटा को पास करने के लिए हमने क्या करना है, ठीक है, हमने मॉडल यूज़ किया था। तो अब मैं क्या करूँगा कि मैं फ्यूचर फंक्शन को, फ्यूचर फंक्शन की एक रिटर्न टाइप होगी, ठीक है, अभी नल है लेकिन अब मैं इसको एक रिटर्न टाइप प्रोवाइड करूँगा। वो क्या होगा, न्यूज़ चैनल हेडलाइंस मॉडल। तो अब आपके पास यहाँ पर देखें, इसको हम रिटर्न करवाएंगे न्यूज़ चैनल हेडलाइंस मॉडल, और यहाँ पर मैं इसको क्या करूँगा, रिटर्न, ठीक है, news channel headlines models dot from JSON, ठीक है। और वो जेसन आपके पास अब कहाँ से आएगा, अब देखें आपके पास रिस्पॉन्स आ गया, अब इस रिस्पॉन्स से आपने बॉडी निकालनी है, ठीक है। तो बड़ा सिंपल है, फाइनल बॉडी, ठीक है, बॉडी, और यहाँ पर आपने हमारे पास जो जेसन आया आपने इसको डिकोड कर लेना है, ठीक है, जेसन डिकोड, और वो आपके पास रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स में से बॉडी आपने ले ली और ये बॉडी आप यहाँ पर इसको पास कर देंगे, सिंपल, ठीक है। सो आई होप को आपको ये सारा जो प्रोसेस है ना ये क्लियर हो गया होगा। मैंने इतना ज़्यादा टाइम इसलिए इन्वेस्ट किया क्योंकि, क्योंकि जब नेक्स्ट एपीआई में इंटीग्रेट करूँगा तो मैं आपको नहीं समझाऊंगा, ठीक है। आ, सारा प्रोसेस सेम होगा, जस्ट थोड़ी सी चीज़ें चेंज, जस्ट एपीआई का लिंक चेंज होगा, ठीक है। सो ये अब आपके पास हो गया, ये हमारे पास हो गई न्यूज़ रिपॉजिटरी, ठीक है। अब हम आ जाते हैं व्यू मॉडल की साइड पे। आ, ये हम एक और डायरेक्टरी क्रिएट, क्रिएट करते हैं। सो व्यू मॉडल इसको नेम दे देते हैं, ठीक है। सो लेट्स से व्यू मॉडल, और इस व्यू मॉडल के अंदर हम एक और क्लास, क्लास क्रिएट करते हैं। सो जिस तरह हमारे पास न्यूज़ रिपॉजिटरी, इसी तरह न्यूज़ व्यू मॉडल कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम क्लास क्रिएट करते हुए न्यूज़ न्यूज़ व्यू मॉडल और सिंपली इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। अब ये जो न्यूज़ रिपॉजिटरी वाली क्लास की थी हमने यहाँ पर इनिशियलाइज की थी ना, ये वाली, ये जो हमने कॉल क्रिएट की है ना, इसको अब हम ये इतना कुछ क्यों कर रहे हैं, ये सारा कोड ना मैं यहाँ पर न्यूज़ व्यू मॉडल क्लास में भी कर सकता हूँ। रीज़न इसके हमने अपने कोड को ना बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखना होता है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा हर चीज़ के लिए आपने एक अलग अलग क्लास बनानी होती है। जिन्होंने मेरे एम वी वी एम के कोर्स देखे हुए हैं उसमें मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन भी किया हुआ है, जिन्होंने नहीं देखे वो प्लीज़ जाके देख लें ताकि आइडिया हो जाए। सो बेसिकली हम क्या करते हैं कि हमें अपने कोड को ना आर्किटेक्ट करना होता है, ठीक है, उसको प्रॉपर मेंटेनेबल बनाना होता है। तो मेंटेनेबल बनाने के लिए आपने इस तरह से उसको आर्किटेक्ट करना होता है, ठीक है, जिसमें आपके पास मॉडल्स अलग हों, रिपॉजिटरीज अलग हों। अब ये सिर्फ एक न्यूज़ रिपॉजिटरी है, अगर आप इसमें लेट से कल को स्पोर्ट्स ऐड करते हैं तो फिर आपके पास स्पोर्ट्स की रिपॉजिटरी बनेगी, फिर आपके पास स्पोर्ट्स का व्यू मॉडल बनेगा, ठीक है। सो इस तरह से जिन्होंने मेरे अगेन व्यू मॉडल्स वाली क्लासेस नहीं ली वो जाके गेटेक्स एम गेटेक्स एम वी वी एम वाला कोर्स देखें, प्रोवाइडर एम वी वी एम वाला कोर्स देखें, and then of course block course भी आ रहा है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, फाइनल, ओके, सो यहाँ पर लेट से A P I is equal to news repository, ठीक है, या मैं इसको कर देता हूँ एपीआई की जगह इसको मैं कह देता हूँ रेपो, ठीक है। अब मेरी ना एक आ, मेरी एक लॉजिक है और वो ये कि जो न्यूज़ व्यू मॉडल में जब आप इस एपीआई को कॉल करते हैं ना, ठीक है, इस एपीआई कॉल को, ठीक है, तो मैं मेक श्योर करता हूँ कि इस एपीआई का और इस न्यूज़ व्यू मॉडल के अंदर जब मैं फंक्शन बनाता हूँ ना, ठीक है, तो जो दोनों का आपके पास जो नेम है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। नेम सेम इसलिए होना चाहिए ताकि आपको याद रहे, ठीक है, आपको याद रहे, ठीक है। अब मैं क्या कहूँगा, सिंपली फ्यूचर, यहाँ से फ्यूचर में क्या रिटर्न करवाऊँगा, न्यूज़ चैनल, ओके, सो कुछ मिस्टेक कर रहे हैं हम, नहीं, वॉइड, चलो हम इसको नेम दे देते हैं, ठीक है, वॉइड, और यहाँ पर ये जो न्यूज़ रिपॉजिटरी में जो मेरे फंक्शन का नेम है वही मैं इधर भी यूज़ करूँगा, ठीक है, सेम फंक्शन नेम। रीज़न इसके ईजी होता है याद रिमेंबर करने के लिए, ठीक है। सो लेट्स से अगर आप इस फंक्शन का नेम चेंज करते हैं और इस फंक्शन का नेम चेंज कर दें तो प्रॉब्लम ये होगा कि फिर आपको याद नहीं रहेगा कि कौन से कौन सी रिपॉजिटरी में से मैंने कौन सा फंक्शन कॉल करना है, ठीक है। तो ये आप ईजीली ईजी होता है यहाँ पर। अब एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, न्यूज़ रिपॉजिटरी क्या रिटर्न कर कर रही है आपको, न्यूज़ चैनल हेडलाइंस मॉडल, ठीक है, जो इसका रिस्पॉन्स आ रहा है ये रिटर्न कर रहा है ना, ठीक है, ये जो पोस्टमैन में है ये आपको ये वाला रिस्पॉन्स रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो जब आप यहाँ पर इस फंक्शन में आएंगे, फ्यूचर फंक्शन में, ठीक है, और तो अब आप क्या चाहते हैं, अब आप चाहते हैं कि आपका जब फंक्शन कॉल हो तो अब आप उसको न्यूज़ चैनल्स की हेडलाइंस रिटर्न करवाएं, ठीक है। तो उसके लिए बड़ा सिंपल है, यहाँ पर आपने आ जाना है न्यूज़ चैनल हेडलाइंस में, ठीक है, एंड देन आप यहाँ पर final, okay, so let's say response is equal to what, रिपॉजिटरी, ओके रिपॉजिटरी, और यहाँ से आपने fetch news channels headline, that's it. और यहाँ पर आपने वेट यूज़ करवाना है। रीज़न इज़ क्योंकि ये, ये देखें ये फ्यूचर फंक्शन है, ठीक है, तो हमें नहीं पता कि ये कितना टाइम लेगा, तो यहाँ पर हम इसको वेट करवाएंगे और यहाँ से हम इसको रिटर्न करवा देंगे रिस्पॉन्स, दैट्स इट, ठीक है। तो ये कितना सिंपल हो गया। अब अगर मैं ये, ये वाला काम जो मैंने इस रिपॉजिटरी में किया, ठीक है, अगर मैं ये ना करता तो फिर मुझे ये सारा कोड यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर इसको इस तरह से रिटर्न करवाना पड़ता, ठीक है। सो ये आई होप आपको समझ आया होगा। सो ये हमारे पास हो गया न्यूज़ व्यू मॉडल। अब हमने एपीआई का सारा काम कर लिया, अब हमने जाके इस एपीआई को कॉल करना है सिंपली, ठीक है। एपीआई को कॉल करना है और फ्रंट एंड पे ये जो जिस तरह से हमने ये बनाया हुआ, ठीक है, ये हमने जस्ट शो करवाना है। सो बड़ा सिंपल है यार। अब हम जाते हैं अपनी आ, कौन सी स्क्रीन पे, होम स्क्रीन पे, ठीक है, होम स्क्रीन पे, और यहाँ पर आ जाते हैं आ, जिस तरह से आ, ओके सो हम यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो हमारा न्यूज़ व्यू मॉडल है इसको हम यहाँ पर इनिशियलाइज कर लेंगे, ठीक है। So let's say news is equal to news view model, ये हमने यहाँ पर इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। अब इनिशियलाइज करने के बाद आपने स्कैफोल्ड में यहाँ पर इसकी ऐप बार यूज़ कर लेनी है, ठीक है। ऐप बार में आपके पास टाइटल है और टाइटल में आपके पास क्या है, ठीक है, ऐप बार में आपके पास टाइटल और टाइटल में आपके पास क्या है, सो न्यूज़ है, अगेन सिंपली न्यूज़। और यहाँ पर इसका जो स्टाइल है उसके लिए हमने गूगल फॉन्ट्स यूज़ किए थे, अगर आपको याद हो तो गूगल फॉन्ट्स, और यहाँ से हम इसको यूज़ कर लेंगे पॉपिंस, ठीक है। सो पॉपिंस, और पॉपिंस में यहाँ पर फॉन्ट साइज को मैं दे देता हूँ लेट से 12, okay, and font weight दे देता हूँ, फॉन्ट वेट इसको मैं 700 कर देता हूँ ताकि ये 700 बोल्ड हो जाए, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर ओके सो ये प्रोजेक्ट मैंने अभी तक रन नहीं किया, मैं जल्दी से इसको सिमुलेटर पर रन कर लेता हूँ, जब ये रन हो जाए तो मैं आपको दिखाता हूँ। ओके सो गाइस यहाँ पर प्रोजेक्ट रन हो गया और आप देखें हमारे पास ये, um, बैक एरो आ रहा है, ठीक है। अब ये नहीं आना चाहिए, ठीक है। सो इट मीन्स हमने स्प्लैश स्क्रीन के ऊपर कोई मिस्टेक की है। तो अब हम जाते हैं स्प्लैश स्क्रीन पे और यहाँ पर देखें मैंने पुश यूज़ की है, ठीक है। जब यहाँ पर हमने स्प्लैश स्क्रीन क्रिएट की थी तो यहाँ पर पुश की जगह आपने इसको पुश रिमूव अंटिल, ठीक है, okay so this one, and then आप इसको दोबारा से रन कर दें, ठीक है। सो अब आपके पास, uh, कुछ मिस्टेक हो गई है, push, okay so push remove name, ठीक है, सॉरी पुश रिप्लेसमेंट है, पुश रिप्लेसमेंट, ठीक है। एंड देन आप इसको रन कर दें, ओके, एंड देन आप जब इसको रन करेंगे तो आपके पास ये वाला एरर चला जाएगा, ठीक है। ये जो आपके पास एरो आ रहा है ना, ठीक है, ये चला गया। एंड देन अगर आप देखें अपने होम स्क्रीन के ऊपर तो जो हमने टाइटल क्रिएट किया था वो अब हमारे पास यहाँ पर खूबसूरत तरीके से आ रहा है। बट अब आपको पता है कि इसमें हमारे पास एक आइकन भी थी, ठीक है, लीडिंग आइकन, तो इसकी एक प्रॉपर्टी है लीडिंग, ठीक है, ऐप बार, सॉरी ऐप बार की एक प्रॉपर्टी है लीडिंग, ओके। और यहाँ पर अब हम इमेज डॉट एसेट्स, ठीक है, इसको यूज़ करते हुए, और आपको पता है कि हमारे पास, um, एसेट्स में हमने दो इमेजेस ऐड की थी, एक थी स्प्लैश पिक्चर और एक थी स्प्लैश सॉरी कैटेगरी आइकन, ठीक है। सो यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा इमेजेस, ये इमेजेस, इमेजेस क्यों यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि हमारे पास पबस्पेक डॉट यामल फाइल में यहाँ पर देखें एसेट्स है, एसेट्स के बाद इमेजेस हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप दोबारा अगर आ जाएँ अपने splash screen, uh, सॉरी होम स्क्रीन के ऊपर, तो यहाँ पर इमेजेस, ठीक है। एंड देन आपके पास आपकी इमेज का जो नेम है, मेक श्योर ये इमेज का नेम सेम हो वरना आपके पास एरर आएगा, ठीक है। डॉट पी एन जी और इसको सेव करेंगे और यहाँ पर देखें आपके पास आइकन आ गई है, ठीक है। अब दिस इज़ क्वाइट बिग, ठीक है। सो हम यहाँ पर इसको, इसकी जो हाइट और विड्थ है वो सेट कर लेते हैं। सो लेट्स से हाइट हम कर देते हैं थर्टी एंड विड्थ हम कर देते हैं thirty, okay. So height and width thirty thirty, okay. So it doesn't make any difference, okay. So leading and leading में हमारे पास, ओके, सो हम ना एक और काम कर लेते हैं, हम यूज़ कर लेते हैं आइकन बटन, ठीक है। आइकन बटन में यहाँ पर इसकी जो आइकन होगी, ठीक है, आइकन वो हम विजेट प्रोवाइड कर देंगे और इसके ऊपर एक ऑन प्रेस का मेथड भी है, उसको ऑन प्रेस के मेथड को हम बाद में देखेंगे। तो अब आपके पास ये देखें सेटल होगी, ठीक है, कूल। नाउ नेक्स्ट अब हमने क्या करना है, अब हमने यहाँ पर ए पी आई हिट करवानी है, ठीक है, the big task. I think big तो नहीं है, ठीक है, बड़ा सिंपल सा टास्क है। उससे पहले हम एक और काम कर लेते हैं, हम यहाँ पर अपनी मीडिया, मीडिया क्यूरी जो है वो उनको इनिशियलाइज कर लेते हैं, ठीक है। So let's say with W I D T H, W I D T H with is equal to media query, ठीक है, media query dot size of context dot height, ठीक है, एंड आप इसको कर देंगे वन, ठीक है, एंड देन आप इसको again same H H E I G H T, so यहाँ पर आपके पास विथ और ये होगी हाइट, ठीक है। अब आप कहेंगे कि विथ और हाइट क्या है, सो भाई तो मीडिया क्यूरी के बारे में आपको बताता चलूँ कि आपकी जो फुल स्क्रीन होती है ना, ठीक है, ये स्क्रीन, इसका जो साइज़ होता है वो वन होता है, ठीक है, वन। एंड देन अगर आपने यहाँ पर, अ, स्क्रीन के ऊपर कोई आपने साइज़ देना होता है, ठीक है, ताकि वो हर स्क्रीन के ऊपर ऑटोमेटिकली चेंज हो जाए, उसकी स्क्रीन की, अ, जो पिक्सल्स होते हैं या जो उसकी साइज़ होता है उसके अकॉर्डिंगली चेंज हो जाए, तो आप फिर मीडिया क्यूरी यूज़ करते हैं। सो लेट्स से अगर आप यहाँ पर सिक्स हंड्रेड पिक्सल यूज़ करेंगे ना, अब ये तो बड़ा फ़ोन है, लेकिन जब छोटा फ़ोन होगा तो उसकी पूरी स्क्रीन के ऊपर वो सारी हाइट आ जाएगी। लेकिन अगर आप मीडिया क्यूरी यूज़ करेंगे तो लेट्स से इसकी हाफ स्क्रीन है, ठीक है, तो फ़ोन जितना भी छोटा हो वो उसकी सिर्फ हाफ स्क्रीन के ऊपर ही फिट होगा, ठीक है। सो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा, मैंने बड़े ज़बरदस्त तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, छोटी सी एग्जाम्पल देखें। सो लिस्ट व्यू में हम आ जाते हैं। ओके, सो कॉलम की जगह हम यूज़ करेंगे लिस्ट व्यू बिकॉज हमारे पास एक लिस्ट है एंड देन एक हॉरिजॉन्टल लिस्ट है। सो यार हॉरिजॉन्टल लिस्ट के लिए मैं हमेशा आपको बता दूं कि आपके पास जो है वो, आ, साइज़ होना चाहिए, ठीक है। सो अगर आपने हॉरिजॉन्टल लिस्ट शो करवाना है तो उसके लिए आपके पास मेक श्योर करें, मेक श्योर करें ऑलवेज, ऑलवेज आपके पास यहाँ पर आपने उसका साइज़ फिक्स करना होता है। अगर आप साइज़ फिक्स नहीं करेंगे आपके पास एरर आ जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर हम हाइट यूज़ कर लेते हैं। सो हमारे पास हाइट मल्टीप्लाई, ठीक है, यहाँ से हम पॉइंट फाइव फाइव, सो हम यूज़ कर लेते हैं हाफ ऑफ स्क्रीन, ठीक है। सो पॉइंट पॉइंट फाइव फाइव, ठीक है। सो अगर इसको, इसको मैं ना अगर हम कंटेनर बॉक्स में कन्वर्ट कर दें और इसके, इसको मैं विद दे देता हूँ, लेट्स से विद डबल, सो विद हम इसको विद ही प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। और इसको मैं कंटेनर बॉक्स में कन्वर्ट करता हूँ ताकि आपको अभी देखें आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, लेकिन जब इसको मैं कलर दे दूँगा, ठीक है, सो कलर्स, कलर्स डॉट, अ, ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। तो अब आपके पास देखें हा-, हाफ किस 5.5 है, ठीक है। अगर इसको मैं कर देता हूँ तो देखें अब आपके पास हाफ स्क्रीन कवर हो गई है, ठीक है। सो यहाँ पर हम 5.5 यूज़ करेंगे एंड आपके पास देखें स्क्रीन कवर होगी। अब क्या हुआ कि लेट्स अगर आपके पास छोटा फ़ोन है जिस, जिसकी सिर्फ हाइट इतनी है, ये, ये वाला पोर्शन, ठीक है, तो वो उसके अकॉर्डिंगली हाफ स्क्रीन के ऊपर ये शो होगा। अगर आप इसको, अ, अगर आप इसको कांस्टेंट हाइट देंगे ना, ठीक है, अगर पिक्सल की फॉर्म में, जिस तरह से अभी इसको मैं 600 पिक्सल देता हूँ, तो वो फिर क्या होगा कि अगर आपका फ़ोन इतना सा है ना तो उसके ऊपर ये फुल ये 600 पिक्सल कवर होंगे, ठीक है। So this is not a white, this is not a good, ठीक है, अप्रोच। तो हमेशा यूज़ मीडिया क्यूरी। और अब इसके ऊपर एक्सटेंशंस आ गई, एक्सटेंशंस के लिए मेरी widget of the week series में देखें कि मैं किस तरह से आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है। एंड देन यार यूज़ करेंगे चाइल्ड। चाइल्ड में हमारे पास future builder. Why future builder? Because अगर आप न्यूज़ चैनल में देखें, अ, अ, आपके पास जो न्यूज़, अ, यहाँ पर आपके पास न्यूज़ व्यू मॉडल है, तो यहाँ पर इसकी रिटर्न टाइप क्या है, फ्यूचर, और फ्यूचर में आपके पास रिटर्न टाइप क्या है, न्यूज़ चैनल हेडलाइंस, ठीक है। सो इसलिए हम यहाँ पर अपनी होम स्क्रीन में यूज़ करें फ्यूचर बिल्डर। तो इस फ्यूचर बिल्डर में हमारे पास एरर आ रहा है, ठीक है। सो उसकी रीज़न ये है कि अब आप फ्यूचर बिल्डर में आपके पास क्या होना चाहिए, एसिंक्रोनस बिल्डर होना चाहिए, ठीक है। या आप एसिंक्रोनस इसको नहीं, डाय-, डायनामिक की जगह हमें पता है कि हमारे फ्यूचर बिल्डर की जो रिटर्न टाइप है वो क्या होगी, वो हमें पता है न्यूज़ चैनल हेडलाइंस होगी, ठीक है, हेडलाइंस मॉडल होगी, तो हमने उसको यहाँ पे चेंज कर दिया। और फ्यूचर यहाँ पर इसको प्रोवाइड करेंगे news view model dot fetch news channels headline API, ठीक है। एंड देन यहाँ पर हम क्या करेंगे, इफ स्नैपशॉट, ठीक है, snapshot, so snapshot dot connection, come on, Q R R, snapshot dot connection state is equal to connection state dot waiting, means कि अभी फ्यूचर कंप्लीट नहीं हुआ, एपीआई हिट की वेट कर रहे हैं, ठीक है। तो जब यहाँ पर डेटा नहीं होगा, हम वेट कर रहे हैं, तो इन दैट केस आपने यहाँ पर कुछ शो करवाना है, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, रिटर्न, ठीक है, सेंटर, ओके, और यहाँ पर इसको जो चाइल्ड प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, और उसके चाइल्ड में हम, अगर आपको याद हो तो हमने स्पिन किट यूज़ की थी, ठीक है, स्पिन किट एक विजिट यूज़ किया था पबस्पेक डॉट यामल फाइल में, स्पिन किट यहाँ पर आप आ जाएँ, ठीक है। तो स्पिन किट के अगर आ, स्पिन किट, ठीक है, अगर आप इसको एक्सप्लोर करें, गूगल पे जाएँ, ठीक है, सो यहाँ पर Flutter स्पिन किट, ओके, और ये आपके पास आ गया और यहाँ पर आप इसकी एनिमेशंस देखें, ठीक है। सो जब हम वेट कर रहे होते हैं ना तो आपके पास खूबसूरत किस्म की एनिमेशंस आपको स्पिन किट प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये देखें, अब आप इनमें से कोई भी एनिमेशन आप इजीली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैं एक सिंपल सी यूज़ कर लूँगा दिस वन, ठीक है, सर्कल। बाकी आपका जो दिल करे वो इसकी डॉक्यूमेंटेशन को यूज़ करते हुए आप इसमें से ईजीली कुछ भी आप इंटीग्रेट कर सकते हैं, ठीक है। सो मैं होम स्क्रीन के ऊपर आ जाऊँगा चाइल्ड सेक्शन में और यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा spin kit, spin kit circle, okay. उसका मैं साइज़ दे दूँगा spin kit, sorry C I C circle, okay. और इसको जो मैं साइज़ दे दूंगा वो होगा 40 पिक्सल और कलर मैं इसको दे देता हूँ लेट्स से कलर डॉट ब्लू, ब्लू, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, अब देखें स्टिल आपके पास एरर आ रहा है बिकॉज एल्स में तो आपने रिटर्न करवा दिया, सॉरी इफ में तो आपने रिटर्न करवा दिया कुछ ना कुछ, ठीक है, लेकिन एल्स पार्ट स्टिल आपके पास आ, एक मिस्ट्री है, ठीक है। तो उसको भी अब हम देख लेते हैं कि किस तरह से करना है। सिंपली यहाँ पर फिलहाल हम यूज़ कर लेते हैं return container, okay, and then यहाँ पर मैं सेमी कॉलन यूज़ कर लूँगा। और अब मैं अगर अपनी एप्लीकेशन को रन करूँगा ना तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पे स्पिन किट आपके पास एपीआई हिट होगी, स्पिन किट आया, ठीक है, कुछ टाइम के लिए, और अब आपके पास डेटा भी आ चुका है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि ये डेटा आया है या नहीं, तो आप इस रिस्पॉन्स को या इस हेडलाइंस के चैनल पर जाके इस प्रिंट को आप यहाँ पर प्रिंट रिस्पॉन्स डॉट बॉडी आप यहाँ पे प्रिंट करवा सकते हैं, ठीक है। और इसको आप कर दें के डी बग मोड और यहाँ से आप इंपोर्ट कर लें फाउंडेशन, ताकि जब रिलीज़ मोड में आप जाएँ तो आपके पास ये स्टेटमेंट्स यहाँ पे नहीं आएंगे, ठीक है। और अगर आप इसको दोबारा से रन करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर जब आप इसको रन करेंगे तो आप देखें ए पी आई हिट हुई, आपके पास रिस्पॉन्स आ गया। अच्छा, मज़े की बात एक और चीज़ मैं आपको सिखाता हूँ, और वो ये कि अब हम मैं अपने मॉडल्स पे जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर जो स्टेटस है इसकी जो आ, इसकी जो वैल्यू है ना, इसके जो की पेयर है मैं इसको चेंज कर देता हूँ। अब देखें यहाँ पे 10 आया था, अब यहाँ पे मैंने इसकी की पेयर चेंज कर दी है, ठीक है। तो अब मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ तो you guys will see null, null kind of value, आप लोग एरर देखेंगे, आपके पास कुछ ना कुछ एरर आएगा। अच्छा नहीं हुआ, द रीज़न इज़, रीज़न इज़ यहाँ से भी इसको चेंज कर देते हैं, ठीक है, नीचे से। सो अब हम इसको दोबारा से रन करते हैं एंड हो I हो okay, so total result still 10। I mean this is working, ठीक है, right now it's not, no problem, हम इसको आगे जाके, आगे जाके एक्सप्लोर कर लेंगे, बट इट्स इट इट्स इस तरह से होता है, एरर आपके पास इसी तरह से आते हैं। Let's say this is not a type of this, ठीक है। सो वो जो एरर आते हैं वो आपके पास इस तरह से आते हैं। अब हम आ जाते हैं अपने होम स्क्रीन के ऊपर, okay, home screen and then containers को अभी हम बिल्ड करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। सो कंटेनर में यूज़ करूँगा चाइल्ड, चाइल्ड में यूज़ करूँगा स्टैक, स्टैक नहीं यूज़ कर रहा हूँ बिकॉज हमने उस तरह का डिज़ाइन बना रहा है, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसकी जो अलाइनमेंट है वो अलाइनमेंट में यूज़ कर दूँगा सेंटर, ओके, सेंटर और दैट्स इट, ठीक है। एंड देन यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा कंटेनर, ठीक है। आ, मैं कंटेनर क्यों यूज़ कर रहा हूँ वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा कंटेनर, ओके सॉरी, सो इसके चिल्ड्रंस होते हैं ना यार स्टैक्स के। सो यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा कंटेनर, ओके, और कंटेनर में यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा पैडिंग, सॉरी यहाँ पर चाइल्ड यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। सो चाइल्ड में यहाँ पर हम यूज़ कर लेंगे cache, C S cache, cache network image. ये वाला पैकेज भी मैंने आपको यूज़, अ, वहाँ पे ऐड करवा, करवा, करवाया था, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को आइडिया होगा कि बेसिकली किस तरह से करते हैं, ठीक है। सो कैशे नेटवर्क इमेज में अब आपके पास इमेज यूआरएल होता है, ठीक है, इमेज यूआरएल होता है। तो वो अब कहाँ से आएगा, स्नैपशॉट डॉट, ठीक है। आ, इसको ज़रा समझिएगा यार, ये बड़ा थोड़ा सा काइंड ऑफ आप कह सकते हैं कि इस, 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 ओके, सो मैं गलती कर रहा हूँ, मैं गलती कर रहा हूँ। वो ये, वो ये क्योंकि हमारे पास जो एपीआई का रिस्पॉन्स है वो तो लिस्ट की फॉर्म में है, तो मैंने तो वर्टिकल लिस्ट बनानी है, ठीक है। सो उसके लिए ऑफ कोर्स मुझे अपने इस कंटेनर का कोड जो है वो पहले मुझे रिटर्न करवाना पड़ेगा लिस्ट व्यू बिल्डर, ठीक है। So list view dot builder, ठीक है। सो यहाँ पर हो गया। एंड देन बिल्डर में आपके पास क्या होता है, आपके पास कॉन्टेक्स्ट होता है, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट, एंड then context के बाद आप आपके पास यहाँ पर इसका इंडेक्स होता है, ठीक है, इंडेक्स, एंड देन आपके पास यहाँ से आप इसको रिटर्न करवा देंगे वो वाला कंटेनर जो यहाँ पर हमने कॉपी किया था। ओके, सो हमने इसको दो रिटर्न आ गए, इसको हम रिमूव कर देते हैं। अब आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब हम आइटम काउंट में यहाँ पर क्या कौन सी चीज़ प्रोवाइड करेंगे। अगर आप अपने पोस्टमैन में जाएं तो आर्टिकल्स की जो लेंथ है ये हम इसको प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि हमें सब आर्टिकल्स यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं और ये एरे है, ठीक है। और लिस्ट व्यू बिल्डर क्या बेसिकली आपके पास लिस्ट को बिल्ड कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए हमारे पास कहाँ से डेटा आएगा, स्नैपशॉट डॉट डेटा डॉट देखें आर्टिकल्स डॉट लेंथ। तो ये नल चेक नहीं होना चाहिए, सो यहाँ पर आप नॉट साइन यूज़ कर लें, ठीक है, नल वैल्यूज़ नहीं आनी चाहिए। और ये अब आपके पास आ गया, कूल। नेक्स्ट चीज़ अब आपने क्या करनी है, स्नैपशॉट, ठीक है, snapshot dot data dot articles, ठीक है। और आर्टिकल्स अब हर एक का इंडेक्स, इंडेक्स होगा ना, ठीक है। अब आप यहाँ पर आ जाएं, आ, देखें ये फर्स्ट इंडेक्स है, ये सेकंड इंडेक्स है। तो हमने लिस्ट को बताया है कि ये जो लिस्ट की एरे है इसका जो साइज़ होगा, ठीक है, उसके हर एक इंडेक्स से वैल्यू निकाल लो। तो यहाँ पर हम इसको इंडेक्स प्रोवाइड करेंगे डॉट, ठीक है। और यहाँ पर अब हम इसको, इसको जो हम इसका जो है वो इमेज जो है वो U R L to image dot to string, ठीक है। एंड देन आप यहाँ पर क्वेश्चन मार्क इसको इस तरह से करेंगे, ठीक है। एंड देन आप नल चेक भी ऐड कर देंगे। देन, uh, एक और चीज़ यहाँ पर अब आपने क्या करना है, अब आपने इसको जो फिट होगा, ठीक है, वो बॉक्स फिट फिलहाल हम इसको कवर कर देंगे, ओके। एंड देन आपने प्लेस होल्डर यूज़ करना है। अब आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, सर्कुलर प्रोग्रेस इंडिकेटर यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पर यूज़ कर लूँगा जो स्पिन किट हमने यूज़ की है, ठीक है, उसको मैं यूज़ करूँगा। आप यहाँ पर कंटेन, कॉन्टेक्स्ट U R L, okay, and then आप इसको यहाँ पर प्रोवाइड कर दें जो spin kit, okay, so spin kit, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ यार, मैं ना यहाँ पर नीचे आ जाता हूँ, ओके, और स्पिन किट अपने लिए क्रिएट कर लेता हूँ कॉन्स्ट, ठीक है, spin kit two is equal to spin kit fading circle, ठीक है, ये एक और एनिमेशन है। एंड देन आप इसको यहाँ पर कलर प्रोवाइड कर दें, so let's say colours dot amber, okay, and then आप इसको यहाँ पर साइज़ प्रोवाइड कर देंगे 50, और ये आपके पास एरर आ रहा है तो अब आपने क्या करना है, इसको स्टेटफुल विजेट्स से बाहर लेके आ जाना है। यहाँ पर आप ले आएंगे तो आपके पास एरर ख़त्म हो जाएगा। और ये जो स्पिन किट 2 वाला विजेट है अब आप इसको यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। सिंपल आप इसको यहाँ पर क्या करेंगे, इसको प्रोवाइड कर देंगे और आपका जो एरर है वो यहाँ से चला जाएगा। सो मैं यूज़ कर लूँगा कंटेनर, कंटेनर में आपके पास पता है चाइल्ड होता है, ठीक है, एंड देन आप चाइल्ड में यहाँ पे स्पिन किट 2 प्रोवाइड कर देंगे, तो ये आपके पास आ गया प्लेस होल्डर। एंड देन आप यहाँ पर एरर विजिट भी डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अगेन एरर विजिट में आपको कॉन्टेक्स्ट, U R L, error, okay, और यहाँ पर हम मैं यूज़ कर लेता हूँ आइकन्स, और आइकन्स में यहाँ पर मैं यूज़ कर लेता हूँ एरर। उसका जो कलर्स होगा वो कलर्स डॉट रेड यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि डेंजर साइन है। और इसके साथ ही हमारे पास एरर आ गया, ठीक है। तो वो क्यों आया उसको हम देख लेते हैं, कॉन्टेक्स्ट, ओके, सो यहाँ पर हमने एक सेमी कॉलन मिस कर दिया था। अब इसको मैं सेव करूँगा तो यू विल सी कि अब आपके पास लिस्ट तो बन गई है, बट ये वो है वर्टिकल है, ठीक है। तो इसकी अब हम क्या करेंगे, डायरेक्शन चेंज कर देंगे यहाँ से, इसकी जो, अम, जो इसकी स्क्रॉल डायरेक्शन है उसको हम परफेक्टली चेंज कर देंगे, ठीक है। सो यहाँ पर आप इसकी प्रॉपर्टी एक यूज़ होती है, कौन सी यूज़ होती है यार मुझसे, position, scroll direction, yes, axis, ठीक है, डॉट हॉरिजॉन्टल, सेव करें, ठीक है। तो ये देखें आपके पास हॉरिजॉन्टल हो गई है। अब यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा और चेंज करेंगे, ठीक है। सिंपल देखें, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप सिखा रहा हूँ तो आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सो, ये आप साइज बॉक्स यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, इसकी जगह, और इसकी जगह भी हम कंटेनर की जगह भी हम साइज बॉक्स यूज़ कर लेते हैं, और इसको हम पैडिंग दे देंगे, ठीक है। ये जो हमारे पास कंटेनर है इसको हम क्या करेंगे, पैडिंग देंगे, ठीक है। सो पैडिंग हम इसको, सॉरी, ये जो साइज बॉक्स इसको हम पैडिंग दे देंगे, और पैडिंग में यहाँ पर हम यूज़ करेंगे, आ, कौन, कौन सी पैडिंग यूज़ करेंगे, सिंपल सिमेट्रिक, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसको हॉरिजॉन्टल पैडिंग दे दूंगा, लेट से विथ 0.04, 0.04, ओके, ये होगी हॉरिजॉन्टल। और फिर हम इसको वर्टिकल दे देंगे। वर्टिकल आपको पता हाइट होता है, तो हाइट इसको हम दे देंगे, सो डिवाइडेड बाय 0.002, ठीक है, सेव करेंगे। सो यू विल सी कि अब आपके पास ये थोड़ा सा चेंज हो गया, ठीक है। बट स्टिल अब आपके पास देखें, आ, ये, ये आपके पास इस तरह से आ रहा है, ठीक है। अगेन ये परफेक्ट नहीं है, इसको अभी हम परफेक्ट बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है।
नो प्रॉब्लम, इसको अभी हम परफेक्ट बनाने की कोशिश करते हैं। Okay, okay guys, I just, I just made a mistake, I just realize I made a mistake, I am sorry आप लोगों को भी मेरे साथ जो है वो मिस्टेक। खैर एनीवेज, ये पैडिंग मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। आ, ये पैडिंग सॉरी मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। और ये जो मेरा कैशे नेटवर्क था ना, ठीक है, साइज बॉक्स, इसको मैं यहाँ पर हाइट और विड्थ दूंगा, ठीक है। तो इसको मैं, आ, हाइट मैं इसको दूंगा, ठीक है, height, so height is let's say 0.06, okay, so sorry not 0.06, 0 point just and multiply by, come on what I am doing यार, दिस वन, ठीक है। एंड देन यहाँ पर इसको हम विड्थ प्रोवाइड करेंगे, विड्थ मल्टीप्लाई बाय 0.9, ठीक है। So now you will see different thing. Oh come on, I think we just made a mistake. So यहाँ पर 0 पॉइंट, सो ये अब आपके पास चेंज होगी, ठीक है। अब अगेन इसमें भी इशू है। सो अब हम क्या करते हैं, ये जो साइज बॉक्स है, ठीक है, इस साइज बॉक्स के अंदर एक कैशे नेटवर्क इमेज है, ठीक है। इस कैशे नेटवर्क इमेज को हम यहाँ पर, अम, ओके, सो हम यूज़ कर लेते हैं कंटेनर, और कंटेनर में यहाँ पर हम इसको पैडिंग दे देते हैं। So edge insets dot symmetric, okay, और इसको हम हॉरिजॉन्टल पैडिंग देंगे, हॉरिजॉन्टल, ठीक है, और height multiply by 0.02 and let's see if it makes, yes, देखिए अब थोड़ा सा शेप में आना शुरू हो गया ना, ठीक है। अब इसके जो ये जो एजेस है ना, इसको अब हमने राउंड करना है, ठीक है। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो कैशे नेटवर्क इमेज है ना, इसको हम, अ, रैप करेंगे क्लिप पी आर रिएक्ट, ठीक है, और यहाँ से हम इसको बॉर्डर रेडियस दे देंगे। सो लेट्स से, सॉरी मैंने गलत विजेट यूज़ कर लिया, clip C L I P clip, okay, and then आपने इसको यहाँ पर R R react, okay, and then आपने यहाँ पर इसको प्रोवाइड करना है border radius, border radius, then border radius, and then आपने यहाँ पर इसको सर्कुलर प्रोवाइड कर देना है, ठीक है, 15 पिक्सल, यस 15 पिक्सल। सो अब आपके पास इमेज जो है वो थोड़ी सी खूबसूरत तो होगी एटलीस्ट, ये तो मान लें, ठीक है। देन अब हमने, अ, यहाँ पर इसकी जो और चीज़ें हैं वो शो करवानी है, ठीक है। So we are done with this. अब हमने स्टैक यूज़ किया था, ठीक है। सो स्टैक के अंदर हम एक और विजेट यूज़ करेंगे और वो है दिस वन, ठीक है, सिंपल सा है। यहाँ पर हम यूज़ करेंगे कार्ड विजेट यूज़ करेंगे, ठीक है, card, okay, and then card में आपके पास, अ, जिसकी शेप है, शेप हम यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। So rounded rectangle border, okay, and then यहाँ पर इसको बॉर्डर रेडियस देंगे, बॉर्डर रेडियस डॉट सर्कुलर, इसको हम कर देते हैं 12 पिक्सल, ओके, एंड देन इसका एक चाइल्ड होगा, ठीक है, दिस वन चाइल्ड, और यहाँ पर आप सेमी कॉलन यूज़ कर लें ताकि आपके पास एरर रिमूव हो जाए। एंड देन आपने आ जाना है, देन आपने आ जाना है यहाँ पर चाइल्ड सेक्शन में, ठीक है। एंड चाइल्ड सेक्शन में आपने यहाँ पर कंटेनर, कंटेनर विजिट को यूज़ करते हुए, ठीक है। एंड देन चाइल्ड में आपके पास कॉलम, ठीक है, कॉलम्स में आपके पास ऑफ कोर्स चिल्ड्रंस होते हैं, ठीक है। एंड देन कॉलम्स में आपने क्या करना, अच्छा ये जो कंटेनर हमने यहाँ पर इसने alignment, alignment dot bottom, bottom center use करेंगे, ठीक है। एंड देन आपके पास ये जो कॉलम है, ठीक है, कॉलम में आपने क्या करना है, मेन एक्सेस सेंटर कर दें, ठीक है, main axis center, cross axis center, ठीक है, कूल। एंड देन अब आपने इस कंटेनर के अंदर अब हम एक और कंटेनर को यूज़ करेंगे, ठीक है। वैसे बहुत ज़्यादा कंटेनर हो गए हैं यार। सो कंटेनर और इसकी जो विड्थ होगी ना उसको हम विड्थ, हम यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे, multiply by zero point seven, cool. And then इसका जो चाइल्ड होगा वो एक टेक्स्ट विजिट होगा और इस टेक्स्ट में हम क्या शो करवाएंगे, टाइटल, ठीक है। सो यहाँ पर हम snapshot, snapshot dot data dot articles, articles में यहाँ पर index, index dot title dot to string, okay. और यहाँ पर अब नल चेक आप यूज़ कर लेंगे। एंड देन आपने इसको स्टाइल करने के लिए क्या, क्या करना है, गूगल के फ़ॉन्ट यूज़ करने हैं, ठीक है। नीचे आ जाएं और यहाँ पर हमने कौन से फ़ॉन्ट्स यूज़ करने हैं, गूगल फॉन्ट्स डॉट पॉपिन, ठीक है, पॉपिन्स यूज़ कर रहे थे, पॉपिन्स फॉन्ट साइज हम यूज़ कर लेंगे seventeen, okay. And then font weight use कर लेंगे एज यूजुअल बोल्ड, ठीक है, सेवन, कूल। अब हम इसको रन करते हैं, लेट्स सी ये हमारे पास क्या बना है, कुछ तो बन गया, ठीक भाई, कुछ बन गया, ठीक है। अब यहाँ पर ना ये जो कंटेनर हमने यूज़ किया था बॉटम सेंटर, ठीक है, ये जो कंटेनर यूज़ किया था इसकी हम हाइट जो है वो सेट कर देते हैं, height multiply by zero point two two, save करेंगे। सो, अब आप देखेंगे बॉटम सेंटर था तो ये थोड़ा सा नीचे की तरफ आपके पास आना शुरू हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो कार्ड है इसको हम पोजीशन विजिट में रैप करेंगे, पोजीशन विजिट में, ठीक है। क्यों रैप करेंगे, द रीज़न इज़ के अब हमने इसकी जो बॉटम की पोजीशन है इसको हम बॉटम पे लेके आएंगे, बॉटम पे हम यूज़ करेंगे ट्वेंटी, ठीक है। अब देखिए बॉटम पे आ गया लेकिन ट्वेंटी पिक्सल अप है, क्योंकि मैंने ट्वेंटी पिक्सल यहाँ पे अगर मैं इसको जीरो कर दूंगा ना तो ये बिल्कुल बॉटम पे अटैच हो जाएगा। सो यहाँ पर मैंने इसको ट्वेंटी पिक्सल दिया, ओके। और ये अब आपके पास शेप में आना शुरू हो गया, जो हमारा डिज़ाइन है ना वो एब्सोल्युटली शेप में आना शुरू हो गया, ठीक है। और इस कार्ड की जो एलिवेशन है उसको हम कर देंगे फाइव, और कलर्स जो है वो कलर्स पहले से ही वाइट है, अगेन हम इसको कर देते हैं वाइट, ठीक है। तो अब आपके पास क्या हो रहा है कि अब आपके पास एटलीस्ट ये चीज़ें बनना शुरू हो गई, ठीक है। अब दो चीज़ें मिसिंग है, एक आपके पास टाइटल भी आपके पास आ गया, आपके पास आ, अच्छा, हम अपनी इस न्यूज़ को आपको देखें तो यहाँ पर आपके पास टाइटल आ रहा है, ठीक है, देन आपके पास डेट और आपके पास जो सोर्स ऑफ द न्यूज़ है वो आपके पास स्टिल मिसिंग है, ठीक है। सो अब हम चले जाते हैं यहाँ पे, ओके, एंड ये जो हमने टेक्स्ट यूज़ किया है ना, ठीक है, टाइटल हम इसको कह देते हैं कि टाइटल जो होगा वो मैक्सिमम थ्री लाइंस का हो सकता है, ठीक है, मैक्सिमम थ्री लाइंस का। और अगर आपके पास टेक्स्ट ओवरफ्लो करते हैं, ठीक है, सो उसके लिए आपने इसको इक्लिप्स में डाल देना है, ठीक है। So text overflow, overflow dot Eclipse, ठीक है। सो ये अब आपने कर दिया। देन आपने यहाँ पे यूज़ करना है स्पेसर विजिट, ठीक है, कि इसके बीच में जितनी भी स्पेस है वो ये सारी कवर हो जाए। और फिर आपने यूज़ करना है कंटेनर विजिट, यहाँ पर आपने आ जाना है, ठीक है। अगेन कंटेनर विजिट, कंटेनर में आपके पास चाइल्ड, चाइल्ड में आप यूज़ कर लेंगे रो, और रो में आपके पास आ जाएंगे कम ऑन, चाइल्ड में यूज़ कर लेंगे रो, ठीक है, और रो में आप यूज़ कर लेंगे चिल्ड्रंस, ठीक है। और इसमें अब आपने क्या करना है, आपने इसको एक्सपेंडेड विजिट यूज़ करना है, ठीक है, एक एक्सपेंडेड विजिट या एक्सपेंडेड की ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पर दो टेक्स्ट यूज़ कर लेंगे, ठीक है। उसके लिए मैं क्या करता हूँ यार, ये जो मैंने टेक्स्ट यहाँ पे, ये वाला जो मैंने टेक्स्ट किया था ना, इसका मैं पेस्ट कर देता हूँ इस तरह से, यूँ मैंने पेस्ट कर दिया, सेव किया, और यहाँ पर देखें अब आपके पास ये थोड़ा सा चेंज हो गया, ठीक है। सो रीज़न इज़ कि अब ये कंटेनर की जो विड्थ है ना, इसको हम यहाँ पर इस तरह से करेंगे, ठीक है। तो अब आपके पास दोबारा से कंटेनर सेट हो गया, बट अब देखें आपके पास इश्यूज आ रहे हैं, ठीक है। अब हम इनको फिक्स करते हैं। सो यहाँ पर ये जो टाइटल की जगह ये हम सोर्स बताएंगे कि सोर्स क्या है, तो आपके पास पहला एरर तो फिक्स हो गया। देन अब हमने क्या करना है, डेट एंड टाइम, ठीक है, जो डेट एंड टाइम हमारे पास आ रहा है यहाँ पर, आ, जैसे ये पब्लिश, पब्लिश है, ठीक है। अब देखें ये अब आपके पास आ रहा है, आ, ये अब आपके पास आ रहा है जी एम टी फाइव में, ठीक है। सो अब हम इसको इसको हम इसको हम कन्वर्ट करेंगे कि इसको हम डेट एंड टाइम फॉर्मेट में किस तरह से native date and time format में ला सकते हैं, ठीक है। सो अगेन वो भी बड़ा सिंपल है यार, सब कुछ ही सिंपल है भाई, अगर आप भाई से सीखेंगे तो। आपने आ जाना है यहाँ पर लिस्ट व्यू बिल्डर में, ठीक है, और यहाँ पर आप यूज़ कर लें date and time, date and time, ठीक है, date time is equal to date and time dot parse, ठीक है, क्योंकि वो स्ट्रिंग फॉर्म में है तो हमने स्ट्रिंग फॉर्म से डेट एंड टाइम को कन्वर्ट करना है, ठीक है। सो उसके लिए आपने यहाँ पर snapshot dot data dot articles, articles में इंडेक्स, इंडेक्स में आपके पास पब्लिश एट, ठीक है, एंड देन टू स्ट्रिंग, ठीक है, क्योंकि इसको स्ट्रिंग चाहिए, और यहाँ पर आप नल चेक्स यूज़ कर लें, ठीक है। अब आपके पास ये डेट एंड टाइम में कन्वर्ट होगी स्ट्रिंग, ठीक है, क्योंकि आपके पास आ रही है जी एम टी में, जेड जहाँ पे लिखा होता है वो उसका मतलब होता है जी एम टी, ठीक है, G M T five plus minus plus minus five, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ आपने क्या करनी है, अब आप यहाँ पर आ जाएँ टॉप पे, ठीक है, और यहाँ पर एक डेट एंड टाइम का फॉर्मेट यहाँ पे सेट कर लेते हैं, ठीक है। सो लेट्स से फाइनल कुछ किस फॉर्मेट में हमने डेट एंड टाइम को शो करवाना है, ठीक है। सो मैं यहाँ पर डेट फॉर्मेट जो है वो यूज़ कर लूँगा, डेट फॉर्मेट, और यहाँ पर मेक श्योर करें कि जिस तरह से मैं कर रहा हूँ मंथ, ठीक है, एंड डी डी, ठीक है, and Y Y Y, month day year, ठीक है। इस फॉर्मेट को मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, ठीक है, ये फॉर्मेट यहाँ से मैंने कॉपी कर लिया। मैं अब आ जाऊँगा नीचे, ठीक है, और नीचे जहाँ पे मैंने डेट शो करवानी है उसमें मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये आ जाऊँगा, ठीक है, और यहाँ पर ओके सो फॉर्मेट डॉट, ठीक है, फॉर्मेट, इसका जो फॉर्मेट होगा उसको मैं क्या प्रोवाइड करूँगा, डेट एंड टाइम, जो ऊपर मैंने यहाँ पर ये लिया था, इसको मैं सेव करूँगा। तो अब आप अगर आप दोबारा से अपने इस पर जाएँ तो देखें आपके पास आ गया इंस्टेंस ऑफ सोर्स, ठीक है। अच्छा, सोर्स में हमारे पास अभी मैंने यहाँ पे मिस्टेक की, इसको मैं सेट करता हूँ। सो मैं दोबारा जाऊँगा, अब आपके पास स्टिल जो वो डिज़ाइन है वो सेट नहीं हुआ, ठीक है। सो मैं दोबारा जाऊँगा और यहाँ पर ये जो सोर्स है, सोर्स ये ऑब्जेक्ट है, तो इसमें से भी हम नेम निकालेंगे कि सोर्स क्या है नेम का, ठीक है। और यहाँ पर नल चेक यूज़ कर लेंगे क्योंकि ये नल चेक नहीं होना चाहिए, ठीक है। एंड देन यहाँ पर यूज़ कर लेंगे ट्वेल्व, इसका जो साइज़ होगा, और वेट हम यूज़ कर लेंगे फाइव हंड्रेड, ठीक है। और इसका हम यूज़ कर लेंगे वेट सिक्स हंड्रेड, ठीक है। लेकिन अगेन इसका भी जो आ, वो है ना, जो इसको हम थर्टीन पिक्सल कर देंगे, सेव करेंगे और दोबारा अपने डिज़ाइन पे जाएंगे तो अब देखें ये दोनों साथ साथ अटैच हो गए। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मेन एक्सिस में main axis alignment dot space between use कर लूँगा, ठीक है। तो अब आपस में ये सेपरेट हो जाएंगे, ठीक है। यू विल सी कि डिफरेंट उस पर चले गए हैं, बट स्टिल एक चीज़ का इशू है और वो ये है कि इसकी जो पैडिंग है ना वो अभी तक हमसे सेट नहीं हुई, ठीक है। सो अब हम जाते हैं दोबारा अपने यहाँ पर कंटेनर में, जो टॉप वाला है जी, जो कार्ड के अंदर है, ठीक है। सो यहाँ पर हम यूज़ कर लेंगे padding, padding H insects dot all, यहाँ पर हम इसको कर देंगे फिफ्टीन पिक्सल और ये रहा आपका परफेक्ट डिज़ाइन और ये रही आपकी ए पी आई, ठीक है। नाउ ये वीडियो आई नो बहुत लंबी हो गई है, बट बिलीव मी आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स, बहुत सारी चीज़ें। अब मैंने आपको ये एक एग्जांपल सिखा दिया है, बिलीव मी आप नेक्स्ट ए पी आईज खुद इंटीग्रेट कर सकते हैं, बिकॉज मैंने आपको ए पी आईज प्रोवाइड कर दी हैं, अब आप खुद इंटीग्रेट कर सकते हैं, ठीक है। सो आई होप आपकी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी वीडियो पसंद आई मेरे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा Facebook का ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप की कम्युनिटीज़ ज्वाइन कर सकते हैं, कर सकते हैं, सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Thank you so much for watching this video and I will see you in the next one.